तो दोस्तों, अगर आपने भी SSC GD कांस्टेबल 2022 का फॉर्म अप्लाई किया था और आपका भरा हुआ फॉर्म एसएससी ने रिजेक्ट कर दिया है किन्हीं कारणों की वजह से, तो यहां पर क्या है इसका SOLUTION, किस तरीके से आप उसमें सुधार कर पाएंगे, यहां पर आज के इस वीडियो में आपको डिटेल से समझाया जाएगा। क्या यहां पर इसका करेक्शन डेट आएगा, इसके अलावा फॉर्म भरने में अगर कोई गलती कर दी है तो क्या आगे चल के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको बाहर होना पड़ेगा। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आज इस वीडियो में आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। जानकारी अगर आपको अच्छी लगे जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दिए। नमस्कार दोस्तों, मैं Ravi सिंह और आप देख रहे हैं टॉक विद Ravi यूट्यूब चैनल। चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि SSC GD कांस्टेबल 2022 के बहुत सारे एप्लीकेशन फॉर्म है जो यहां पर एसएससी ने रिजेक्ट कर दिए हैं और रिजेक्ट होने के पीछे तीन बड़े कारण निकलकर सामने आए हैं, जिसमें से पहला कारण है इनवैलिड फोटोग्राफ के कारण। फोटो अगर आपने गलत तरीके से विद स्पेक्टेकल्स विद कैप अगर कुछ गलत तरीके का फोटो अपलोड किया है तो एसएससी ने आपको पनिश किया है, आपके फॉर्म को रिजेक्ट किया है। दूसरा यहां पर कारण है कि इनवैलिड सिग्नेचर, अगर आपने सिग्नेचर को गलत तरीके से अपलोड कर दिया है तो एसएससी ने फॉर्म को रिजेक्ट किया है। इसके अलावा अगर आपने मल्टीपल एप्लीकेशन यानी कि दो अलग अलग रजिस्ट्रेशन से SSC GD कांस्टेबल में दो फॉर्म अप्लाई कर दिए हैं तो भी एसएससी ने जो आपके फॉर्म है उसे यहां पर कैंसिल कर दिया है यानी कि रिजेक्ट कर दिया है। इसके बाद दोस्तों आपको बता दें, हालांकि बच्चों के साथ में एक बहुत बड़ी नाइंसाफी की गई है। वो नाइंसाफी ये मैं आपको बता देता हूं कि एसएससी पिछले एक साल से जितनी भी भर्तियां निकाल रहा है तो हर एक भर्ती में यहां पर करेक्शन विंडो प्रोवाइड कराता है। जैसे ही आपके एप्लीकेशन समाप्त हो जाते हैं दो से तीन दिनों के बाद कम से कम दो दिनों का करेक्शन विंडो दिया जाता है और जिसमें अगर किसी प्रकार की कोई गलती है तो आप दो सौ रुपए देकर आसानी से सुधार कर सकते हैं पहली बार में। दूसरी बार सुधार करने पर आपको पांच सौ रुपए का चार्जेस एसएससी लेता है। तो अगर भैया आपका फॉर्म एसएससी एक्सेप्ट कर लेता है, करेक्शन विंडो दे देता है, दो सौ की जगह पर भैया तीन सौ रुपए दे दे ले ले, लेकिन यहां पर हमें करेक्शन विंडो तो कम से कम प्रोवाइड करा दे। लेकिन आपको पता होगा कि SSC GD कांस्टेबल की भर्ती में कोई भी करेक्शन विंडो नहीं दिया गया। उसके बाद आपको बता दें कि जो सीएचएसएल का भी भर्ती चल रहा है जिसके ऑनलाइन आवेदन समाप्त होने वाले हैं, जीडी का भर्ती समाप्त होने के बाद सीएचएसएल के जो एप्लीकेशन थे वो स्टार्ट होते हैं। और उसके बाद आपको बता दें कि सीएचएसएल में भी जो करेक्शन विंडो है वो एसएससी ने प्रोवाइड कराया है। तो भला आखिरकार बच्चों ने ऐसी क्या गलती कर दी जिस वजह से SSC GD कांस्टेबल का बच्चों को करेक्शन विंडो नहीं दिया गया। सोच लीजिए कि अगर आज करेक्शन विंडो SSC GD का मिला होता तो यहां पर जो हजारों फॉर्म रिजेक्ट हुए हैं ये फॉर्म रिजेक्ट ना होते, बच्चे आसानी से करेक्शन कर लेते। क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो यहां पर पहली बार फॉर्म अप्लाई करने आए हैं, उन्हें नहीं पता है किस तरीके का फॉर्म अप्लाई करना है। तो ऐसे में एसएससी को करेक्शन विंडो जरूर देना चाहिए था, लेकिन अब यहां पर करेक्शन विंडो तो नहीं मिल पाया है। तो क्या अब यहां पर करेक्शन विंडो एसएससी प्रोवाइड कराएगा? तो देखिए मैं आपको बता दूं कि वैसे मुश्किल लग रहा है कि यहां पर एसएससी आपको एक बार फिर से करेक्शन विंडो प्रोवाइड कराए, क्योंकि एसएससी ने कभी ऐसा नहीं किया है। एक दो बार ऐसा हुआ है जब एसएससी ने बाद में जो कैंडिडेट है उनको मॉडिफाई का मौका दिया है, लेकिन यहां पर मुश्किल है कि SSC GD कांस्टेबल का करेक्शन विंडो आपको मिल पाएगा।
ऐसे में जिन भी कैंडिडेट का फॉर्म यहां पर रिजेक्ट हो गया है तो उनको क्या करना चाहिए ताकि उनका जो फॉर्म है वो एक्सेप्ट हो सके यहां पर। तो देखिए आपको बता दें कि वैसे तो बहुत ज्यादा मुश्किल बन जाता है क्योंकि एसएससी का कोई भी ऑफिशियल अकाउंट नहीं है यहां पर। जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, अगर हम चाहें कि एसएससी को ट्वीट करना तो ट्विटर पर भी एसएससी का कोई भी ऑफिशियल अकाउंट नहीं आपको मिलेगा। तो ऐसे में बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स हो जाती है। लेकिन फिर भी यहां पर दो बड़े SOLUTION मैं आपको बताता हूं जो कि मैं पहले ही आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं। सबसे पहले आता है कि आपको यहां पर क्या करना है कि एसएससी के पास में अपना फीडबैक भेजना है, वहां पर कंप्लीट डिटेल्स विद रजिस्ट्रेशन उनको प्रोवाइड कराना है कि ऐसा ऐसा आपके फॉर्म में प्रॉब्लम्स हुआ है और कृपया इसका SOLUTION का मौका दिया जाए। दूसरा यहां पर बड़ा आता है कि आप एसएससी के पास अपना यूजफुल मेल भेज दीजिए। मेल का रिप्लाई एसएससी आपको 100% प्रोवाइड कराता है, दो से तीन दिन का समय लग जाता है और दो से तीन दिनों के अंदर जो एसएससी आपको मेल का रिप्लाई है वो यहां पर प्रोवाइड कराता है। तो ऐसे में देखिए मेल अगर आपको भेजना होता है तो आपको क्या करना होता है कि पूरा का पूरा ऐसा मेल का फॉर्मेट लिखना है और उसके बाद किस वजह से आपका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है, क्या फॉर्म में आपकी गलती है उसकी प्रति, और जो आपका एप्लीकेशन होता है उसकी प्रति भी साथ में आपको लगाकर मेल में भेजनी पड़ती है। और मेल आपको एक जगह नहीं बल्कि दो जगह भेजना होता है। पहला मेल आप करेंगे, सेम मेल होगा आपका, और वो मेल आपका जाएगा जो आपका रीजन का हेड ऑफिस है एसएससी का, वहां पर आपको उनकी ऑफिशियल मेल पर मेल करना है। दूसरा आएगा कि एसएससी का जो मेन हेडक्वार्टर है दिल्ली में, वहां पर उनकी ऑफिशियल मेल पर आपको मेल करना होगा। तो ऐसे दो मेल आप कीजिएगा। हो सकता है कि अगर एसएससी की किसी गलती की वजह से आपका फॉर्म जो है वहां पर प्रॉब्लम्स हुआ होता है तो एसएससी आपको डेफिनेटली रिप्लाई देता है और आपको बताता है कि क्या चांस है यहां पर कि आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो सके या फिर आपका फॉर्म रिजेक्ट ही यहां पर रहेगा। तो एसएससी वैसे तो आपको SOLUTION वगैरह प्रोवाइड कराने की पूरी पूरी कोशिश करता है। तो यहां पर आपके पास सबसे पहला मौका बनता है कि आप एसएससी के पास मेल भेजिए और उनके रिप्लाई जो भी आता है उस पर आप देखिए कि क्या यहां पर प्रॉब्लम्स कर रहा है एसएससी और क्या यहां पर आपको सजेशन दिया जा रहा है। इसके अलावा दोस्तों अब जरा बात कर लेते हैं कि आखिरकार उन कैंडिडेट के बारे में जिन कैंडिडेट के फॉर्म में किसी प्रकार की कोई गलती हुई है लेकिन उनका जो फॉर्म है वो एसएससी ने रिजेक्ट नहीं किया है, यानी कि फॉर्म के अंदर कोई गलती हुई है। तो देखिए ऐसे कैंडिडेट को करना क्या होगा कि देखिए अभी तो आपके सामने कोई भी परेशानी नहीं हुई है कि आपका फॉर्म एसएससी ने जो है वो एक्सेप्ट तो कर लिया है, लेकिन अगर आपने अपने नाम में कोई गलती कर दी है, आपने अपने डेट ऑफ बर्थ में कोई गलती किया है, कोई गलत डेट ऑफ बर्थ फिल कर दिया है, या फिर अगर आपने अपनी कैटेगरी को कोई गलत फिल कर दिया है तो यहां पर आगे चल के आपको बाहर होने की पूरी पूरी संभावना है। हालांकि दोस्तों देखिए अगर आपका मान लीजिए कि अगर आपका ओबीसी कैटेगरी है और गलती से अगर आपने जनरल कैटेगरी डाल दिया है तो यहां पर आपके सामने होगा क्या कि आपका रिजल्ट तो जनरल कैटेगरी से बनेगा तो फिर आपके बाहर होने के चांसेस कम बन जाएंगे। लेकिन अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं और आपने ओबीसी कैटेगरी डाल दिया है तो आपको पता है कि ओबीसी का कट ऑफ थोड़ा सा कम जाता है, तो कम कट ऑफ में भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा, लेकिन फिर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बाहर होना पड़ेगा। तो अगर आपने किसी प्रकार की, अगर आपके क्वालिफिकेशन में कोई मिस्टेक है तो आपको कोई भी चिंता नहीं करना है, क्योंकि वो मिस्टेक आपकी बहुत नॉर्मल होती है। बाकी किसी प्रकार की छोटी मोटी मिस्टेक्स आपकी चल जाएगी। अगर आपने कुछ बड़ी मिस्टेक कर दिया है, आपके नाम, आपके फादर के नेम, आपके मदर्स के नेम, आपके डेट ऑफ बर्थ, या फिर आपने जो अपना आईडी वहां पर सबमिट किया है उसमें कोई गलत डिटेल्स को फिल किया है, तो फिर उस समय आपको वहां पर प्रॉब्लम्स देखने के लिए मिल सकती है। I hope दोस्तों कि आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है उसे दबाकर एकदम फ्री में है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके सामने किसी प्रकार की कोई क्वेरी है तो प्लीज कमेंट में कमेंट जरूर कीजिएगा। हमें हमारे व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ जाइए, सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। और कमेंट करके हमें जरूर बताइए कि आपका फॉर्म एसएससी ने किस वजह से रिजेक्ट किया है। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं जल्द एक और नए अपडेट के साथ में एक और नए वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद और जय हिंद।